नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे देश और दुनिया की तमाम खबरों की तरफ। देश में कोरोना की बेकाबू रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही और पिछले 24 घंटे के दौरान एक लाख अड़सठ हजार तिरसठ नए केस सामने आए हैं, जबकि 277 लोगों की कोरोना के चलते मौत हो गई। हालाँकि इस दौरान उनहत्तर हजार नौ सौ उनसठ लोग कोरोना से ठीक हुए हैं और इस नए केस के आने के बाद देश में कोरोना संक्रमितों के कुल मामले बढ़कर तीन करोड़ अट्ठावन लाख पिछहत्तर हजार सात सौ नब्बे हो गए हैं और जबकि अब तक इस महामारी के चलते चार लाख चौरासी हजार दो सौ तेरह लोगों की जान भी चली गई और कोविड नाइन्टीन से अब तक देश में तीन करोड़ पैंतालीस लाख सत्तर हजार एक सौ इकतीस लोग ठीक हो चुके हैं और कोविड नाइन्टीन से अब तक देश में तीन करोड़ पैंतालीस लाख सत्तर हजार एक सौ इकतीस लोग ठीक हो चुके हैं। और जबकि ओमिक्रॉन के बड़े खतरे के बाद सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर आठ लाख इक्कीस हजार चार सौ छियालीस हो गई है और भारत में सोमवार को कोरोना वायरस के लिए पंद्रह लाख उन्यासी हजार नौ सौ अट्ठाईस सैंपल टेस्ट किए गए और कल तक कुल उनहत्तर करोड़ इकतीस लाख पचपन हजार दो सौ अस्सी सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद अब तमाम राजनीतिक दल अपनी आखिरी रणनीति पर कायम करने लगे और इसी के मद्देनजर उम्मीदवारों के संभावित नामों पर विचार करने के लिए आज बीजेपी के दिल्ली मुख्यालय में यूपी कोर ग्रुप के नेताओं की बड़ी बैठक केंद्रीय नेताओं के साथ होने जा रही है और ये बैठक मंगलवार सुबह आपको बता दें 9 बजे शुरू होने की संभावना जताई गई थी और इसको लेकर अब बैठक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और यूपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, केशव प्रसाद मौर्य, दिनेश शर्मा शामिल होंगे और इनके अलावा पार्टी के राष्ट्रीय संगठन महासचिव बी एल संतोष और उत्तर प्रदेश बीजेपी के संगठन महासचिव सुनील बंसल भी मौजूद रह सकते हैं। और इसके अलावा आपको बता दें कि मंगलवार को दिल्ली में होने वाली इस महत्वपूर्ण बैठक में उत्तर प्रदेश की चुनाव समिति द्वारा भेजी गई उम्मीदवारों की लिस्ट पर भी विचार किया जाएगा और बैठक में एक एक विधानसभा सीट के सभी समीकरण को और उम्मीदवारों के संभावित नामों पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। और इस बैठक में राज्य इकाई द्वारा भेजे गए नामों के अलावा केंद्रीय नेतृत्व द्वारा विभिन्न सर्वे और माध्यमों से जुटाए गए नामों पर भी विस्तार से चर्चा की जाएगी। और पहले चरण में चुनाव होने वाले अट्ठावन सीटों के साथ ही दूसरे चरण में जिन पचपन सीटों पर चुनाव होना है उन पर भी मंगलवार की बैठक में विचार किया जा सकता है। और इस महत्वपूर्ण बैठक के बाद पार्टी मुख्यालय में ही बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होनी है और जिसमें इन नामों पर अंतिम मोहर लगाई जाएगी। और वहीं बताया जा रहा है कि पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक 13 जनवरी को भी हो सकती है। फाइजर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अल्बर्ट बोरला ने बताया कि फाइजर पहले से ही सरकारों की वैक्सीन में गहरी दिलचस्पी के कारण बड़ी कोविड खुराकों का निर्माण कर रहा है, क्योंकि दुनिया भर की सरकारें अपने देश में कोविड 19 के भयानक संक्रमण से जूझ रही हैं, जिनमें कोविड के नए वेरिएंट के कारण बढ़ते हुए केस भी शामिल है। और वहीं बोरला ने आगे बताया कि ओमिक्रॉन रोधी टीका मार्च तक तैयार हो जाएगा और उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें ये नहीं पता कि इस टीके की आवश्यकता होगी या नहीं, इसका उपयोग किया जाएगा या नहीं, लेकिन फिर भी वो इस टीके का निर्माण कर रहे हैं। और बोरला ने आगे बताया कि वर्तमान में कोविड से बचाव के दो वैक्सीन शॉट्स और एक बूस्टर के मौजूद डोज ने ओमिक्रॉन से गंभीर स्वास्थ्य प्रभावों के खिलाफ उचित सुरक्षा प्रदान की है, लेकिन ओमिक्रॉन वेरिएंट को सीधे ध्यान में रखते हुए बनाया गया ये कोविड रोधी टीका ऐसे वेरिएंट से रक्षा करेगा जो अत्यधिक संक्रामक साबित हुए हैं और इसके परिणाम स्वरूप कई हल्के या कम संक्रमण के मामले सामने आए। और वहीं मॉडर्ना वैक्सीन के सीईओ स्टीफन बंसल ने बताया कि कंपनी एक बूस्टर विकसित कर रही है जो 2022 के अंत में ओमिक्रॉन और कोविड के अन्य संभावित वेरिएंट को रोकने में काफी मददगार साबित होगा। और बंसल ने आगे बताया कि दुनिया भर के नेताओं के साथ चर्चा भी की गई ताकि ये तय किया जा सके कि 2022 के अंत तक हम संभावित कोविड वेरिएंट से निपटने के लिए वैक्सीन का निर्माण करें और उसकी संभावित बूस्टर के लिए सबसे अच्छी रणनीति क्या है, इस पर भी विचार किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एनवी रमना ने बीते दिनों एक कार्यक्रम के दौरान लॉ मेकिंग के मुद्दे पर बात करते हुए कहा था कि कानून बनाने में दूरदर्शिता की कमी का सीधा असर न्यायपालिका की कार्य प्रणाली पर पड़ता है और ऐसे कानूनों की वजह से कोर्ट में केस के अंबार लग जाते हैं और सुनवाई नहीं हो पाने की वजह से वो लंबित होते चले जाते हैं। और इसी दौरान उन्होंने साल 2016 में बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा लागू किए गए शराबबंदी का उदाहरण दिया था और सीजेआई ने कहा कि साल 2016 में लागू बिहार मद्य मद निषेध अधिनियम के फलस्वरूप हाईकोर्ट जमानत के आवेदनों से भरा हुआ है और इस वजह से एक साधारण जमानत अर्जी के निपटारे में एक साल का समय लग जाता है और बिना ठोस विचार के लागू कानून से लोगों की परेशानी बढ़ती है और उन्हें मुकदमेबाजी की ओर ले जाते हैं। और इस दौरान उन्होंने ये भी कहा था कि कार्यपालिका में न्यायपालिका की बातों को नज़रअंदाज करने का प्रचलन बढ़ता जा रहा है और ये बात सही है। और सीजेआई की ओर से शराबबंदी पर की गई टिप्पणी के बाद बिहार में सियासत तेज हो गई थी और विपक्ष ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा था और उन पर बिहार का बेड़ा गर्क करने का आरोप भी लगाया गया था। हालाँकि अब चीफ की जजमेंट पर बिहार के शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री के करीबी माने जाने वाले विजय चौधरी ने भी सवाल उठा दिए।